हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं Ajay Gupta और आप देख रहे हैं मेरा channel Ajay Gupta Edupoint. Student, हम केमिस्ट्री का दूसरा चैप्टर पढ़ रहे हैं जिसका नाम है carbon and its compounds for class 10th। तो उससे पहले स्टूडेंट मैंने केमिस्ट्री के पहले चैप्टर पे वीडियो बनाए हुए हैं जिसका नाम है केमिकल रिएक्शंस एंड इक्वेशन। तो जो भी स्टूडेंट उन वीडियो को देखना चाहता है तो उनके लिए मैं क्या करूँगा <clears throat> कि इस वीडियो के एंड स्क्रीन पे मैं chemical reaction and equation chapter की प्लेलिस्ट लगा दूंगा। तो आप उस प्लेलिस्ट को प्ले करके केमिस्ट्री के पहले चैप्टर के सारे वीडियोस देख सकते हो। तो जो भी स्टूडेंट मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं या मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें। और जो भी स्टूडेंट इस चैप्टर पे प्रीवियस 4 वीडियोस देखना चाहते हैं तो उनके लिए मैं क्या करूँगा कि आई बटन में उन 4 वीडियोस का लिंक डाल दूंगा। तो आप उन आई बटन को क्लिक करके भी प्रीवियस 4 वीडियोस इस चैप्टर पे आप देख सकते हो। तो चलो स्टूडेंट आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आज का वीडियो स्टूडेंट वीडियो नंबर 19 है जो कि लास्ट वीडियो है इस चैप्टर पे कार्बोनेट्स कंपाउंड पे। तो उसके बाद स्टूडेंट मैं फिजिक्स का थर्ड चैप्टर इलेक्ट्रिसिटी स्टार्ट करूंगा। लाइट चैप्टर और ह्यूमन आई चैप्टर पे मैंने वीडियो बनाए हुए हैं। तो जो भी स्टूडेंट उन वीडियोस को देखना चाहते हैं तो वो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं और उस पर आपको सारे प्रीवियस वीडियो जो है वो मिल जाएंगे। तो चलो आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो स्टूडेंट आज का जो मेरा टॉपिक है वो है व्हाट इज़ डिटर्जेंट, कि detergents क्या होते हैं, detergents कैसे बनाए जाते हैं और एडवांटेजेस क्या हैं detergents की ओवर सोप, और साथ ही साथ difference between soaps and detergents. तो चलो सबसे पहले बात करते हैं detergents क्या होते हैं। The detergents are the sodium salt of a long chain benzene sulfonic acid और sodium salt of long alkyl hydrogen sulphate which has cleansing property in water. तो स्टूडेंट्स detergents क्या होते हैं, ये सोडियम सॉल्ट होते हैं, इसमें काफ़ी लंबी चेन होती है, बेंजीन सल्फोनिक एसिड की होती है या फिर सोडियम सॉल्ट होता है उसके साथ साथ एक लंबी सी चेन होती है अल्काइल हाइड्रोजन सल्फेट की, जिसके पास पानी के साथ साफ करने की क्षमता होती है। और detergent has a large non ionic hydrocarbon group. Student जैसे हमने सोप में पढ़ा था, सोप के पास भी एक लंबी हाइड्रोकार्बन चेन होती है, इसमें डिटर्जेंट में भी एक लंबी हाइड्रोकार्बन चेन होती है जो नॉन आयनिक होती है, यानी उसके ऊपर चार्ज नहीं होता। और एक आयनिक ग्रुप होता है जैसे कि सल्फोनेट ग्रुप भी हो सकता है S O three negative N A positive, या फिर सल्फेट ग्रुप भी हो सकता है S A four negative N A positive. तो बात करते हैं स्टूडेंट डिटर्जेंट की एग्जाम्पल की। तो मैंने दो एग्जाम्पलें इसकी दी हुई हैं।
पहली एग्जांपल है sodium N dodecyl benzene sulphonate, जिसका फॉर्मूला है C H three bond C H two eleven times bond C six H four bond C S O three negative N A positive. तो यह है स्टूडेंट्स का फॉर्मूला। दूसरी एग्जांपल है सोडियम एन डोडिकाइल सल्फेट, तो जिसका फॉर्मूला है C H three bond C H two ten times bond C H two bond S O four negative और एन ए पॉजिटिव। तो बात करते हैं स्टूडेंट preparation of detergents की। Synthetic detergents are prepared by treating hydrocarbons obtained from petroleum with concentrated sulfuric acid and then neutralizing the organic acid produced with NaOH solution. तो स्टूडेंट सिंथेटिक डिटर्जेंट बनाने के लिए हम क्या करते हैं, हाइड्रोकार्बन जो हमें पेट्रोलियम से मिलते हैं उसको हम ट्रीट करते हैं, उसमें हम सल्फ्यूरिक एसिड ऐड कर देते हैं और बाद में एसिड को न्यूट्रलाइज करने के लिए हम उसमें NaOH बेस का इस्तेमाल करते हैं। तो चलो स्टूडेंट नेक्स्ट टॉपिक पे बात करते हैं advantages of detergents over soaps की soaps के डिटर सॉरी detergents के soaps के ऊपर क्या फ़ायदे हैं। तो पहला है detergents they are more soluble in water as compare to soaps. जो हमारे डिटर्जेंट है ये ज़्यादा सॉल्युबल है पानी में as compare to soap. Soap के कंपैरिजन में या सोप के मुकाबले में डिटर्जेंट जो है ज़्यादा अच्छी तरह से पानी में घुल जाते हैं। और दूसरा एडवांटेज है they have better cleansing action as compare to soaps, कि डिटर्जेंट्स का जो क्लींजिंग एक्शन है, साफ करने की जो क्षमता है वो सोप के कंपैरिजन में ज़्यादा होती है। They can be use in hard water whereas soap can not be use in hard water. Detergents का जो इस्तेमाल है स्टूडेंट हम वो हार्ड वाटर के साथ कर सकते हैं, जबकि जो soaps होते हैं वो हार्ड वाटर के साथ यूज़ नहीं किए जा सकते, क्योंकि वो साबुन, वो जो सोप है वो झाग हार्ड वाटर के साथ अच्छी तरह से नहीं बनाता, जिसकी वजह से कपड़ा वगैरह उस सोप से अच्छा साफ नहीं होता अगर वाटर हार्ड हो। नेक्स्ट आ गया they can be use in acidic medium whereas soap can not be use in acidic medium. Detergent जो होते हैं स्टूडेंट वो एसिडिक मीडियम में हम यूज़ कर सकते हैं, जबकि जो soaps होते हैं वो हम एसिडिक मीडियम में यूज़ नहीं कर सकते। अब बात करते हैं डिसएडवांटेज ऑफ डिटर्जेंट। डिटर्जेंट के नुकसान क्या है over soaps. They are non biodegradable. Detergents के डिसएडवांटेज क्या है इसमें कि डिटर्जेंट जो होते हैं वो नॉन बायोडिग्रेडेबल होते हैं, यानी कि वो इजीली ब्रेक डाउन नहीं होते। और दूसरा है they cause soil pollution and water pollution. Detergent जो होते हैं सॉइल को भी पोल्यूट करते हैं और पानी को भी पोल्यूट करते हैं। तो आप स्टूडेंट बात करते हैं difference between soaps and detergent. Student ये क्वेश्चन जो है सीबीएसई एग्जाम में 2020 में आया हुआ है और काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो प्रीवियस वीडियो मैंने बताया था उसमें भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने आपको पढ़ाया था, समझाया था, वो था Cleansing action of soap, that question is also very important. और ये वाला difference between soap and detergent ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और डेफिनेशन ऑफ सोप और डिटर्जेंट विद एग्जाम्पल ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है from the examination point of view. तो चलो बात करते हैं difference between soaps and detergents की। तो पहला जो पॉइंट है स्टूडेंट सोप का, वो उसकी डेफिनेशन है। सोप जो होते हैं सोडियम और पोटेशियम सॉल्ट होते हैं लॉन्ग चेन कार्बोक्सिलिक एसिड के। उसी तरह से डिटर्जेंट भी सोडियम सॉल्ट होते हैं long chain benzene sulphonic acid की, या फिर लॉन्ग चेन होती है अल्काइल हाइड्रोजन सल्फेट की। सोप जो होते हैं ये ज़्यादा सुटेबल नहीं होते हैं वॉशिंग के लिए जब पानी हार्ड होता है, और जबकि डिटर्जेंट का इस्तेमाल हम वॉशिंग पर्पज़ के लिए कर सकते हैं जब पानी हार्ड होता है। तो तीसरा डिफरेंस आ गया, सोप जो होते हैं बायोडिग्रेडेबल होते हैं और डिटर्जेंट जो होते हैं ये नॉन बायोडिग्रेडेबल होते हैं। फोर्थ पॉइंट आ गया डिफरेंस का कि सोप का जो क्लींजिंग एक्शन है वो वीक होता है और डिटर्जेंट के पास जो क्लींजिंग एक्शन है वो स्ट्रॉन्ग होता है। सोप जो होते हैं they are prepared from animal fats और वेजिटेबल ऑयल्स। soaps बनाने के लिए एनिमल फैट का इस्तेमाल होता है या वेजिटेबल ऑयल का इस्तेमाल होता है, और जबकि डिटर्जेंट बनाने के लिए they are prepared from hydrocarbon of petroleum. तो ये पेट्रोलियम के हाइड्रोकार्बन से बनते हैं। तो चलो स्टूडेंट आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो thank you student for watching this video.